घर के electrical wiring में Type B mcb लगाना चाहिए या Type C mcb लगाना चाहिए? नमस्कार दोस्तों, Electrical work Learn Easy में आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आजकल लगभग सभी के घर में MCB लगाया जाता है क्योंकि MCB बहुत अच्छा सेफ्टी देता है। शॉर्ट सर्किट होने पर ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाता है, ओवरलोड होने पर भी ऑटोमेटिक ट्रिप हो जाता है, तो बहुत ही अच्छा सेफ्टी देता है। तो सभी MCB का इस्तेमाल करते हैं घर के electrical wiring में। ओके, MCB तो सभी यूज़ करते हैं, लेकिन पता नहीं होता है कि कौन सा MCB कहाँ पे लगना चाहिए, क्योंकि एक तो MCB हम लोड के हिसाब से सिलेक्ट करते हैं, घर का पूरा लोड कैलकुलेशन करने के बाद और MCB का एम्पियर देख के हम MCB का सिलेक्शन करते हैं। लेकिन दूसरा भी होता है टाइप। ओके, छः टाइप्स होते हैं MCB के, A B C D K Z. Okay, तो उनका भी सिलेक्शन करना बहुत ज़रूरी है देख के। नॉर्मली घरों में जो हम MCB यूज़ करते हैं, B type MCB करते हैं या C type MCB करते हैं। ओके, चलिए जानते हैं कि B type MCB कहाँ पे यूज़ करना चाहिए। B type MCB आपको वहाँ पे यूज़ करना चाहिए जहाँ पे आपका रेजिस्टिव लोड लगा हो। ओके, अब रेजिस्टिव लोड का क्या मतलब है? रेजिस्टिव लोड का मतलब है वो उपकरण जो स्टार्ट होने पर अपने रेटेड करंट यानी उसका जो पावर दिया होता है ना वाट में, उससे ज़्यादा करंट ना खींचता हो। अब एग्जाम्पल के तौर पे गीज़र, हीटर, ओवन, ये सब क्या है, रेजिस्टिव लोड है। अगर मान लीजिए कि आपके पास एक ओवन है, वो 2000 वाट का है। जब आप ओवन को स्टार्ट करते हो तो वो स्टार्टिंग पावर 2000 वाट ही लेता है, उससे ज़्यादा नहीं लेता है। ओके, तो ये रेजिस्टिव लोड है। तो अगर आपके घर में रेजिस्टिव लोड चल रहा है तो उसके लिए आप Type B MCB लीजिए और उसका वाटेज यानी लोड देख के आपको MCB का एम्पियर सेलेक्ट करना है। ओके, लेकिन टाइप आपको टाइप बी सेलेक्ट करना है। ओके, यदि आपके घर में एसी लगा रखा है आपने, तो एसी को हम बोलते हैं इंडक्टिव लोड। ओके, तो इंडक्टिव लोड के लिए हमें Type C MCB लगाना चाहिए। ओके, अब पूछेंगे कि type C MCB inductive load के लिए क्यों लगाना चाहिए? क्योंकि इंडक्टिव लोड जो होता है, जब आप उसको स्टार्ट करते हो शुरुआत में वो उसका जो रेटेड करंट है उससे डेढ़ से लेकर दो गुना ज़्यादा एम्पियर करंट लेता है। ओके, तो मान लीजिए आपका जो एसी है वो 10 एम्पियर का है, लेकिन जब वो जब आप उसको स्टार्ट करते हो तो स्टार्टिंग में वो 30 एम्पियर तक का करंट खींच सकता है। इसलिए आपको एसी के लिए यानी इंडक्टिव लोड के लिए Type C MCB घर में लगाना होता है और एम्पियर जो होता है उसको आपको लोड के हिसाब से चूज़ करना होता है कि एसी के लोड के हिसाब से MCB का एम्पियर अलग से चूज़ करना होता है और टाइप अलग से चूज़ करना होता है। ओके, अगर आपको MCB के टाइप्स के बारे में अच्छे से जानना है, वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप अच्छे से देख लीजिएगा और अच्छे से समझ लीजिएगा।
होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जब आप Mcb चूज करते हो तो आपको Mcb के करंट रेटिंग के साथ साथ उसके टाइप के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा type MCB कहाँ कहाँ पे लगता है। ओके, तो इस तरह से आप Mcb का सिलेक्शन कर सकते हो। ओके, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। Thank you very much दोस्तों, आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। आप सबका दिन बहुत ही अच्छा रहे, बहुत ही शुभ रहे, बहुत ही खास रहे।